दोस्तों आज की वीडियो में हम एक ऐसे खिलाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं जिसने इंडियन cricket का नाम आईपीएल में ऊंचा कर दिया था, जिन्हें अक्सर उनके ताबड़तोड़ बैटिंग की वजह से चुलबुल पांडे भी बुलाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में manish pandey की life style and life story दिखाने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप manish pandey के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को कर दे LIKE, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर ले SUBSCRIBE और बेल आइकन भी प्रेस कर लें। manish pandey का फुल नेम है मनीष कृष्णानंद पांडे और इनका निक नेम है चुलबुल पांडे और मनीष। प्रोफेशन से एक क्रिकेटर है। manish pandey का जन्म तेरह सितंबर उन्नीस सौ नवासी को नैनीताल उत्तराखंड इंडिया में हुआ और दो हज़ार बीस के हिसाब से इकतीस साल के हैं। दोस्तों वैसे तो manish pandey का जन्म नैनीताल उत्तराखंड में हुआ था, बट जब मनीष पंद्रह साल के हुए तो इनकी पूरी Family बेंगलोर में शिफ्ट हो गई और मनीष ने बेंगलोर के केंद्रीय विद्यालय ए एस सी सेंटर से अपने स्कूल की पढ़ाई की, जिसके बाद इन्होंने Karnataka state cricket association join किया। और मनीष के पिता एक इंडियन आर्मी ऑफिसर थे और इनकी माँ एक हाउसवाइफ थी और दोस्तों इनकी एक बहन है जो क्रिकेटर थी। अब बात करते हैं manish pandey के cricket Career के बारे में। दोस्तों जब मनीष थर्ड स्टैंडर्ड में थे तब से ही उनको cricket खेलने की चाहत हुई। स्कूल, गली, मोहल्ला जहां भी उन्हें cricket खेलने का चांस मिलता वह पूरे जुनून से खेलते। इस कारण स्कूल के कोच सतीश के नज़रों में आ गए। कोच सतीश ने उनमें खेलने का जुनून और रनों की भूख देखी, जिससे वे प्रभावित होकर उन्होंने उन्हें कोचिंग देने का फैसला किया। वे जल्द ही छोटी सी उम्र में अपनी जुनूनी खेल cricket सीखने लगे और manish pandey के कोच सतीश एक नेशनल कोच थे और उस वक्त कर्नाटक की टीम को कोचिंग भी दे रहे थे और उसी दौरान उन्होंने मनीष को कर्नाटक टीम का हिस्सा बना दिया। इस तरह मनीष ने कर्नाटक के लिए खेलते हुए केरल के अगेंस्ट दो हज़ार सात में नेशनल टी ट्वेंटी मैचों में डेब्यू किया और इसके बाद मनीष का सिलेक्शन दो हज़ार आठ में under nineteen world cup team India में हुआ और इस वर्ल्ड कप को टीम इंडिया ने जीता, जिसमें टीम इंडिया को जिताने के लिए manish pandey का बड़ा रोल था। इस वर्ल्ड कप सीरीज में मनीष के अच्छे प्रदर्शन को देखते हुए दो हज़ार आठ के आईपीएल में mumbai indians ने manish pandey को खरीद लिया। इसके बाद Manish Royal Challenger Bangalore, Pune Warrior और कोलकाता नाइट राइडर का भी हिस्सा रह चुके हैं, जबकि दो हज़ार अठारह में इंडियन प्रीमियर लीग में इन्हें sunrisers hyderabad ने ग्यारह करोड़ रुपए में खरीदकर अपनी टीम में शामिल कर लिया। बात करें इनके इंटरनेशनल Career की तो इन्होंने चौदह जुलाई दो हज़ार पंद्रह को ओ डी आई यानी वनडे इंटरनेशनल डेब्यू किया जिम्बाब्वे के खिलाफ। मनीष ने इस मैच में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। इन्होंने इस मैच में इकहत्तर रन बनाए, जो कि तब जब इंडिया की स्थिति मैच में काफ़ी नाजुक थी। मनीष ने केदार जाधव के साथ मिलकर अच्छी साझेदारी की, जो कि एक सौ चौवालीस रन की थी। और सत्रह जुलाई दो हज़ार पंद्रह को इन्होंने अपना टी ट्वेंटी डेब्यू किया और ये डेब्यू भी इन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ किया और इसके बाद मनीष को दो हज़ार सोलह में सिडनी में खेलने का मौका मिला जब इंडिया टीम ऑस्ट्रेलिया जा रही थी, जिसमें इन्होंने शानदार शतक जड़ा। इस मैच में मनीष ने एक सौ चार रन की पारी खेली। इस पारी की बदौलत इंडिया टीम जीत गई। बात करें manish pandey के Records के बारे में तो इन्होंने ओ डी आई के चौबीस मैचेस में चार सौ चौरानवे रन मारे हैं, जिसमें एक शतक और दो अर्धशतक शामिल है। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के उनतालीस मैचों में इन्होंने सात सौ नौ रन मारे हैं, जिसमें तीन अर्धशतक शामिल है। और मनीष ने दो हज़ार नौ के I P L में पहला शतक मारकर पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए जिसने I P L में शतक मारा। दोस्तों हमें comment करके ज़रूर बताना manish pandey आपको कैसे लगते हैं। चलिए मिलवाते हैं आपको manish pandey की Family से। तो इनके फादर का नाम है जी एस पांडे और इनकी मदर का नाम है तारा पांडे। और इनकी एक बहन भी है जिनका नाम है अनीता पांडे और ये भी एक क्रिकेटर हैं। और बात करें इनकी Wife के बारे में तो दोस्तों इनकी Wife का नाम है अश्रिता शेट्टी, जो कि एक मॉडल और एक्ट्रेस है और इन्होंने इनसे दो हज़ार उन्नीस में शादी की। अब बात करते हैं manish pandey के House के बारे में तो दोस्तों manish pandey अपनी पूरी Family के साथ बेंगलोर कर्नाटका में रहते हैं। वहीं बात करें इनके Cars कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों इनके पास टू सीटर मर्सिडीज़ है जिसकी कीमत है लगभग नब्बे लाख रुपए। और इसके अलावा इनके पास ऑडी क्यू सेवन है जिसकी कीमत है सत्तर लाख रुपए। अब बात करते हैं manish pandey के Income के बारे में तो दोस्तों manish pandey को ओ डी आई मैच खेलने के लिए मिलते हैं दो लाख रुपए और वहीं टी ट्वेंटी मैच खेलने के लिए मिलते हैं डेढ़ लाख रुपए। और manish pandey का बी सी सी आई से एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसके चलते manish pandey को साल में एक करोड़ रुपए मिलते हैं बी सी सी आई से। और दोस्तों इन्हें एक I P L का सीजन खेलने के लिए मिलते हैं ग्यारह करोड़ रुपए। और manish pandey एक ब्रांड को इंडोर्स करने के लिए लेते हैं लगभग एक करोड़ रुपए। अब बात करते हैं manish pandey के net worth के बारे में तो दोस्तों इनका net worth है चौवन करोड़ रुपए। तो ये थी manish pandey की लाइफस्टाइल वीडियो। आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें comment करके ज़रूर बताना और ये भी comment करके ज़रूर बताना नेक्स्ट वीडियो किस सेलिब्रिटी के बारे में चाहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को कर देना LIKE. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लेना SUBSCRIBE और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना।